गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स परसों हमने पुल फैक्टर्स देखे थे, आज हम देखेंगे पुश फैक्टर्स यानी कौन कौन से ऐसे कारक हैं जिनके मतलब लोग अपने निवास स्थान पर रहना नहीं चाहते और उस स्थान को हट, वहाँ से दूसरे स्थान पर जाना चाहते हैं। तो बच्चों, इसमें क्या होता है कि जिस व्यक्ति जो जहाँ जिस जगह पर रहते हैं, उनको अपने लाइफ जो है बहुत ही डेस्परेटिंग लगती है, निराशापूर्वक लगती है और रहते जैसे बच्चों, एक छोटा सा एग्जांपल मेरे दिमाग में आ रहा है कि नाइन इलेवन का जो हुआ था कांड डेट शायद मैं गलत बोल रही हूँ I think America का तो उस ट्विन टावर जो टूटा था, उसके बाद लोगों को इतनी साइकोलॉजिकल डिप्रेशंस हो गई, इमोशनली इतने हर्ट हो गए, मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक तौर पे वो लोग इतने टूट गए कि वो अपने स्थान पर रहना ही नहीं चाहते थे, डरते थे लोग, चीखना शुरू कर दिया था, साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स हो गई लोगों को, सिटिंग्स लेने लग गए। तो कहने का मकसद बच्चों ये हुआ कि ऐसी परिस्थिति में पंद्रह, दस पंद्रह फैक्टर्स हैं जो वर्क करते हैं। तो सबसे पहला देखो, निराशा कब होती है, पहली चीज़ या पुश फैक्टर क्या हो सकता है, that is रोज़गार, एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट सुविधाओं का अभाव, रोज़गार की सुविधाओं का अभाव। जैसे कोई व्यक्ति जहाँ कहीं जॉब कर रहा है, है ना, वो एक बिजनेस डाल रहा है, दूसरा डाल रहा है, तीसरा डाल रहा है और सक्सेसफुल नहीं हो रहा है, तो बार बार उसको निराशा हाथ लग रही है और वो अपने रोज़गार को नए सिरे से उस स्थान से ही छूट के, जैसे अपन लोग इंडियंस तो खासकर बोलते हैं बड़ी मनहूस जगह है, या हमारे यहाँ कहते हैं ना ज़मीन खींचती है, जैसे आपका विदुर जी महाराज जब के के द्वारा भी ये बात कही गई है कि श्रवण कुमार जब अपने माँ बाप को लेके आ रहा था, अंधे श्रवण कुमार को माँ बाप को, तो जयपुर के पास आकर के उसने टोकरी बाहर नीचे ज़मीन में पटक दी और ये कहा, उफ, इतना भार मैं नहीं उठा पा रहा हूँ। तब ये कहा जाता है कि वो ज़मीन ही ऐसी है जहाँ ऐसे कुभाव मन में आ जाते हैं। तो एम्प्लॉयमेंट तो बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आदमी हमारे यहाँ तो जैसे कोई नींबू मिर्ची की चीज़ लटकी होती है दुकानों पर, या पानी फेंक कर सफाई करेंगे, बहुत सारी तरीके हैं पूरी दुनिया के अंदर। हमारे इंडियंस को तो बदनाम कर दिया गया है, परंतु आप देखिए यूरोप वगैरह के अंदर सारे लोग इस तरह के टोटकों को या कुछ मिथ्स को फॉलो करते हैं रिगार्डिंग एम्प्लॉयमेंट। तो एम्प्लॉयमेंट की सुविधा के लिए लोग ज़बरदस्ती माइग्रेंट होते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर। अब इसी प्रकार से बच्चों दूसरा है स्वास्थ्य सुविधाओं का अभाव। हमारे हिंदुस्तान में तो बच्चों इतना बुरा हाल है कि पिथौरागढ़ उत्तरांचल का एक राज्य है, है ना, जिला है सॉरी, उत्तराखंड का, या आपके लाहौल स्पीति है हिमाचल का, या किन्नौर डिस्ट्रिक्ट है, या सूजा डिस्ट्रिक्ट है जो भी बर्फ़ से दबी हुई है, या लद्दाख की हायर डिस्ट्रिक्ट। आज ही मैंने देखा कि Amitabh Bachchan minus thirty three degree के सेल्सियस से फोटोग्राफ कर रहा है, Siachen minus fifty eight degree Celsius temperature है ना, या गर्मियों में फिफ्टी डिग्री सेल्सियस जैसलमेर और गंगानगर। पर पहाड़ों में कठिनाई बहुत ज़्यादा है क्योंकि वहाँ मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, फ्लाइंग सुविधा नहीं है। तो हेल्थ के लिए आप you won't believe बच्चों, मैं इतना मतलब इससे आहत हो गई थी जब ये केदारनाथ की घटना हुई, दुर्घटना हुई थी थर्टीन जून को तेरह दो हज़ार तेरह में। मैं एक दिन पहले वहाँ से निकली हूँ। बाद में मुझे पता चला कि अराउंड 200 पुल बह गए और जो प्रेग्नेंट वुमेन्स हैं उनको कैसे लाया जा रहा है, रास्ते टूट गए हैं, लोग डोलीज बना रहे हैं लकड़ियों की, अंदर कपड़ा बांध करके, कई लेडीज़ को तो डेथ भी हो गई और ऐसी बहुत सारी बातें हैं। तो कहने का मतलब कि मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन प्रॉपर ना हो या अन्य सुविधाएँ ना हो तो हेल्थ सुविधा आदमी सबसे पहले देखता है। कोई भी आदमी गांव से सिटी के अंदर माइग्रेट होता है तो सबसे पहले देखता है यार यहाँ पर हॉस्पिटल तो है, प्रॉपर सुविधा तो है। तो इस प्रकार से ये पुशिंग फैक्टर है हेल्थ, जो एक स्थान, छोटे स्थान से आदमी को बड़े स्थान की ओर माइग्रेट करने में दबाव डालता है। तीसरा है गरीबी या निम्न जीवन स्तर, low low income, low profile living या अंडर जो कहते हैं पावर्टी लाइन। तो ये जो चीज़, ये चीज़ है, जैसे अब आप देखिए हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा आसान काम क्या है, तीन चार काम है। आदमी इंटीरियर गांव से आता तो क्या कर सकता है, जो चूना पाटे का काम करना जाता है वो वो कर लेता है, लेडीज़ झाड़ू पोछे का काम, डोमेस्टिक वर्क कर लेती हैं, या आदमी रिक्शा चलाने का काम कर लेता है, साइकिल रिक्शा। तो कहने का मकसद ये हुआ कि एम्प्लॉयमेंट की in search of the job नहीं बोलूँगी, अपने रोज़गार के लिए वो अपने इंटीरियर पार्ट्स भारत के आंतरिक भागों से आ रहे हैं, या विश्व में भी इसी तरह का माइग्रेशन है, टैक्सी ड्राइवर हो जाते हैं या और दूसरी हेल्थ सुविधाओं में भाग लेते हैं, या ज़्यादा से ज़्यादा जो थोड़े पढ़े लिखे हैं वो एनजीओ वगैरह में वर्क करना शुरू कर देते हैं। तो ये हर दुनिया के हर पार्ट में गरीबी और निम्न जीवन स्तर का होना, और वो एक दबाव डालता है आदमी को ज़बरदस्ती कि जाओ। एक बार मैं ऐसी, मेरा बहुत आदत है ना, ह्यूमन ज्योग्राफी पढ़ाती हूँ तो बहुत बारीकी से रिश्तों को देखती हूँ। तो मैंने देखा न, बिहार के लोग जो गड्ढा खोद रहे हैं, what they are having in their rice खाते हैं वो बहुत ज़्यादा। राइस बना के उन्होंने क्या करा बच्चों, they were not having vegetables, गाँव में तो जैसे आज भी छाछ के अंदर आलू डाल दिया, छाछ के अंदर जैसे हमारे राजस्थान में पापड़ की सब्जी हर जगह आती है, तो बेसन आ जाता है हर जगह। तो वो बिहारी क्या कर रहे थे, पानी उबाला उन्होंने, उसमें नमक, मिर्ची और हल्दी डाली और कहा कि खूब सारी मिर्ची हल्दी डाल दी। कहा कि मैडम, मैंने ऐसे चेक करा, मैंने कहा आज तुम क्या खा रहे हो? बोले मैडम आज सब्जी नहीं थी तो हम ये चीज़ खा रहे हैं। तो कहने का मकसद, निम्न जीवन स्तर जो है ये फोर्स करता है आदमी को अपने गाँव, अपने क्षेत्र, अपने ज़िले और राज्य से माइग्रेट होने के लिए टुवर्ड्स द बेस्ट फैसिलिटीज़ की तरफ। ऐसी बेटा सुरक्षा न्याय, सुरक्षा न्याय बच्चों ये खासकर हमारे यहाँ तो ये सुविधा बहुत मतलब ये चीज़ हमारे यहाँ पुशिंग फैक्टर कम है, पर जॉर्डन, सीरिया और ये इज़राइल, फ़िलिस्तीन, ये तो ऐसे प्रदेश हो गए हैं वर्ल्ड के जो कि फोर्सफुली माइग्रेट करवा रहे हैं। मतलब आदमी अपनी इनसिक्योरिटी के कारण, हमारे यहाँ तो इनसिक्योरिटी क्या होगी, न्याय तो हमारे यहाँ मिलता है, भले स्लो प्रोसेस है, पर हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, पर जिनको नहीं मिलता है वो माइग्रेंट होते हैं। तो ये एक कारण है। राजनीतिक अलगाववाद का प्रभाव, पॉलिटिकल डिस्पैरिटीज़, डिस्प्यूट्स, अगेन वही जैसे हमारे यहाँ आप, हमारे यहाँ पॉलिटिकल डिस्पैरिटीज़ तो बहुत सारे छोटे छोटे एरियाज़ में छोटे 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 बहुत स्मॉल पॉकेट्स हैं, पर हमारे यहाँ आदमी पॉलिटिकली डिस्पैरिटीज़ में ज़्यादा भाव नहीं देता। जैसे दो चार ही चीज़ें हैं जो अभी आजकल पॉलिटिकली आ रही हैं, उनको मैं यहाँ पर डिस्कस करना नहीं चाहती। नाउ छठा है आपका बिंदु, उच्च शिक्षा, तकनीकी शिक्षा की सुविधा का अभाव। हर आदमी अपने बच्चों को अच्छी एजुकेशन देना चाहता है, हायर एजुकेशन देना चाहता है, और शायद वो हार्ड वर्क भी इसीलिए करते हैं माँ बाप कि हमारे बच्चों को और बेस्ट एंड बेस्ट दिए जाए। तो जैसे कई लेडीज़ हैं अपने हिंदुस्तान में तो ऐसा होता है जैसे गांव की औरतें शहरों में आकर किराए के मकान लेकर अपने बच्चों को पढ़ा रही हैं, या फौजियों की बीवियां अपने बच्चों को सिटी में पढ़ा रही हैं, या अन्य लोग भी अब ये चीज़ बहुत ज़्यादा दे रही है। पहले हमारे यहाँ बिहार में सबसे ज़्यादा होता है ये, बिहार का आदमी अपनी खेती को गिरवी रख देगा पर अपने बच्चे को जेएनयू में या दिल्ली में ज़रूर पढ़ाएगा और आईएएस की कोचिंग ज़रूर करवाएगा यदि बच्चा थोड़ा सा भी इंटेलिजेंट है। ये बहुत काबिल तारीफ़ चीज़ है कि उनमें प्रोग्रेसिवनेस बहुत ज़्यादा है। हालांकि लालू प्रसाद यादव के राज्य टाइम में तो ये बहुत बुरा था सिस्टम। अभी मेरी रिसेंटली किसी डीजीपी से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैम दस साल में नीतीश कुमार के रिजिम में ये चीज़ डर हटा है। लोग बोलते थे कि हम छः बजे, चार पाँच छः बजे सन सेट के पहले घर आ जाते थे, अब इतना डर नहीं है। रोड्स की कंडीशंस भी ठीक हो गई हैं। और आप देखिए हमारे हिंदुस्तान के उसमें जो क्या बोलते हैं, प्रशासनिक अधिकारियों की जो संख्या है, वो बिहार और साउथ से बहुत ज़्यादा है। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल दे रही हूँ, इसमें अपवाद हो सकता है, पर ये बात मैं आपको बता रही हूँ। प्राकृतिक आपदाओं का प्रभाव, अब हमारे यहाँ तो पहाड़ों में जो सारे सबसे ज़्यादा माइग्रेशन होते हैं वो लैंडस्लाइड से हो रहे हैं। आज क्लाउड फट बस्टिंग हो रही, केदारनाथ की घटना के लिए लोगों ने सोचा क्लाउड बस्टिंग शायद पहली बार हुआ है। ऐसे क्लाउड बस्टिंग इतने होते हैं कि छोटे छोटे गाँव तो रातों रात साफ हो जाते हैं, उनकी न्यूज़ तो आती ही नहीं है, नेशनल प्राइम न्यूज़ तो बनती नहीं है। लैंडस्लाइड्स ऐसे ख़त्म हो जाती हैं सारी चीज़ें, चाहे वो कश्मीर हो, चाहे सिक्किम हो, चाहे वो अरुणाचल हो, चाहे वो उत्तराखंड हो, चाहे वो हिमाचल हो। यानी प्राकृतिक आपदाओं से बचने के लिए आदमी अपने अच्छे सुरक्षित स्थान पर जाता है, वो भी वहाँ पे पुशिंग फैक्टर है। जैसे मैं कहूँ राजस्थान में जब पानी नहीं होता है तो अपने मवेशियों को लेकर आदमी कहाँ निकल जाते हैं, मालवा साइड चले जाते हैं, मध्य प्रदेश में। तो कई तरह की चीज़ें हैं बच्चों, है ना। तो नेक्स्ट है आपका प्रदूषण का पर्यावरण का प्रदूषित होना, दसवां भाग। पर्यावरण एनवायरनमेंट जो है, पोल्यूशन, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि आज के संदर्भ में हर आदमी अपनी एक हेल्थ को लेके कॉन्शियस है। खासकर इस कोरोना काल में तो आदमी बहुत ही ज़्यादा कॉन्शियस हो गया है इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए, गुड इन्वायरमेंट के लिए, सफाई से लेके स्वच्छता से लेकर के। तो अपने आसपास के इन्वायरमेंट को हम हेल्दियर कर रहे हैं। Please do more plantation as much as you can. जैसे आपकी राजस्थान में तो हम सारे cactus, mother in law tongue और ये मालती की बेल और छोटे छोटे पौधे बहुत सारे लगा सकते हैं, मनी प्लांट्स लगा सकते हैं, है ना, जो ऑक्सीजन ज़्यादा प्रोवाइड करते हैं। तो इस प्रकार से हम अपने आसपास का पर्यावरण सुरक्षित करने की कोशिश कर रहे हैं। परंतु विश्व में जितने भी बड़े बड़े फोर्सफुली माइग्रेशन हो रहे हैं वो प्रदूषण के कारण ही हो रहे हैं, क्योंकि बड़े बड़े सिटीज़, मेट्रोज़ के प्रदूषण लेवल बहुत हाई है, जिसमें हमारा इंडिया का इंडेक्स तो बहुत ही ज़्यादा हायर है, मेट्रोपॉलिटन दिल्ली वगैरह का। तो अब है अनाज, नेक्स्ट बिंदु है आवश्यक सेवाओं का अभाव। हमारे यहाँ नेसेसिटीज़ ऑफ लाइफ नहीं है। जैसे मैं अभी सुनती हूँ लोगों से, अरे यहाँ हमारे यहाँ तो सारा आ, ये नेट बैंकिंग करो और फटाफट सारा सामान आ जाता है, सारा राशन, सब्जियाँ। ये अभी छोटे शहरों में ये चीज़ नहीं है, या टाइम सेवियर थिंग्स नहीं है हमारे पास आवश्यक सुविधाओं में। जैसे हमारे यहाँ अजमेर में तो जैसे अभी कोई आदमी पैरालाइटिक हो गया तो उसके लिए आपको नर्सिंग सुविधा उपलब्ध नहीं है। मेट्रोज़ में तो एटलीस्ट ये है कि आपकी एजेंसीज़ हैं जो आपको सर्वेंट प्रोवाइड करती हैं। तो इस प्रकार से बहुत सारी चीज़ें हैं बच्चों, जो आवश्यक सेवाएं हर एक की अपनी अपनी अलग अलग होती हैं, वो भी फोर्स करती हैं कि यार यहाँ रहना बेकार है, आगे थोड़ा आगे बढ़ो, थोड़ा और बड़ी सिटी में जाओ। तो ऐसी सिटी से लोग बड़े सिटी में जाते हैं, बड़े सिटी से लोग देशों को बदलते हैं। तो ये आवश्यक सेवाओं के अभाव में फोर्सफुली माइग्रेशन होता है। नेक्स्ट है आवासीय सुविधाओं का अभाव। अब आजकल जैसे अब प्रधानमंत्री योजना के तहत एक कमरा योजना जो बनी है वो ठीक है, पर लोग क्या कर रहे हैं, उसको भी बीच में बिचौलिए बेच रहे हैं। मकान तो हैं पर रजिस्टर करा लिया। तो ये सारे इस सिस्टम को ठीक करने में भी बहुत टाइम लगेगा। जब तक हमारे अंदर खुद के अंदर मॉरल परसुएशन ना हो तब तक हम ये काम नहीं कर सकते। तो क्या नहीं, आवासीय सुविधाओं में क्या चाहिए बेटा? प्रॉपर सड़क, पानी की या जल की निकासी यानी नालियों का होना, छिड़काव दवाइयों का, जैसे अभी कोरोना काल में कितना छिड़काव कर रही है गवर्नमेंट हर जगह, तो और इस प्रकार की सुविधाओं का, हेल्थ सेंटर्स का पास होना, एजुकेशन सेंटर्स का पास होना, ये सारी सुविधाएँ यदि हमारे फॉरेन कंट्री की तरह यदि जाए, काउंट्री सिस्टम हमारे यहाँ हो जाए, तो आदमी चाहे वो प्राइम मिनिस्टर का बच्चा है, चाहे वो विधायक का है, चाहे किसी और दूसरे प्रशासनिक अधिकारी का बच्चा है, वो अपने लोकल उसमें ही पढ़ेगा। जैसे कि भूटान में होता है, भूटान राजा नरेश के बच्चे भी सरकारी उसमें ही पढ़ते हैं। तो आवासीय सुविधाएँ इस तरह से प्लानिंग करके हो जाएँ तो ज़्यादा लोकल, ज़्यादा प्रेशर जनसंख्या का किसी एक भू क्षेत्र पर नहीं पड़ेगा। नेक्स्ट बिंदु है आतंकवाद का प्रभाव। अब आतंकवाद टेररिज्म के कारण बच्चों आप देखिए पंजाब के कितने लोग माइग्रेंट हुए हैं, कहाँ से कहाँ विस्थापित हुए। टेररिज्म के कारण देखो आप कश्मीरी पंडितों की कितनी बुरी दशा है, दिल्ली के प्रीतमपुरा वगैरह में जाओ। अब तो खैर बेचारों ने थोड़ा अपना स्टार्ट कर दिया, पर अपनी billions of property they have left over there in Kashmir valley and they migrant to the this. ऐसे माइग्रेंट के हमारे यहाँ इस तरह के एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे। और फॉरेन विदेशों में भी आवाज़ ये आतंकवाद के कारण ही इतना प्रेशर कुछ कंट्रियों के ऊपर बहुत प्रेशर है उनको अपनी सुरक्षा को लेकर के, और इस प्रकार से बच्चों माइग्रेंट जो है, माइग्रेशन प्रभावित हुआ है या माइग्रेंट्स हुए हैं पीपल आवासीय आतंकवाद के कारण। आजकल तो tourism, tourist migration, dark terrorist tourism, dark dark terrorist tourism वगैरह ये सारे बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं या प्रभाव डाल रहे हैं। तो लोग इस वजह से फोर्सफुली अपने स्थान को बदल कर जा रहे हैं। और लास्ट बिंदु है आपका परिवहन सुविधाओं का अभाव, जो मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया कि आदमी पहाड़ से अपनी सुविधा के लिए आए या एक्सट्रीम जंगल से सिटीज़ पे आए और माई आपके माई ट्रांसपोर्टेशन मीन्स नहीं है, तो वो अपने मजबूरीवश नहीं चाहते हुए भी अपने जगह को छोड़ना चाहता है। अरुणाचल में आप देखिए पेंगोंग, बॉमडिला, ये ऐसे प्लेस हैं, इतने खूबसूरत ऑर्किड्स के वो हैं, इतनी खूबसूरत प्लांटेशन है, पर अब वहाँ से भी लोग, या मणिपुर से देखिए आप दिल्ली में कितने बच्चे माइग्रेंट हो गए हैं, they don't want to go. Bangalore में देखिए आप मैक्सिमम नॉर्थ ईस्ट के बच्चे वहाँ माइग्रेंट हैं। तो कहने का मकसद परिवहन सुविधाओं का, हेल्थ सुविधाओं को और सोशल सिक्योरिटी, आवासीय सुविधाओं के स्ट्रक्चर को यदि हम इंफ्रास्ट्रक्चर के तौर पर एक वॉर फुटिंग स्टेप के रूप में लें तो शायद पूरे वर्ल्ड में पुल पुश माइग्रेशंस ना होने पाएँ। आज के लिए इतना ही। Thank you बच्चों।